नमस्कार, मैं हूं अक्षयानंद, आप live cities देख रहे हैं। Eid उल फितर आने वाला है और उससे पहले Gandhi Maidan की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। Gandhi Maidan में नो एंट्री लग गया है। अब आने वाले कुछ दिनों तक यानी कि Eid से पहले Gandhi Maidan में कोई आ जा नहीं सकेगा। इसी पर पेश है live cities की एक विशेष रिपोर्ट। रमज़ान का महीना चल रहा है। पटना में Eid उल फितर को लेकर प्रशासनिक तैयारियां जोरों पर हैं। मुख्य रूप से पटना के Gandhi Maidan में नमाज अदा करने को लेकर DM Kumar Ravi ने बुधवार को Gandhi Maidan का निरीक्षण किया और उनके साथ कई अधिकारी भी मौजूद रहे। आपको बताते चलें कि Eid के मौके पर बिहार के सीएम नीतीश कुमार भी शामिल होंगे। हालांकि अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं की गई है। इस बीच DM ने निर्देश दिए हैं कि Eid के दिन नमाज अदा करने को लेकर साफ सफाई के प्रबंध हों। Gandhi Maidan में रोजेदारों के लिए हर संभव सुविधा मुहैया कराई जाए। दरअसल Gandhi Maidan में लोग कचरा और गंदगी से परेशान रहते हैं, लेकिन Eid उल फितर के मौके पर इसकी साफ सफाई होगी और साफ सफाई के बाद भारी संख्या में पटना के जो नमाजी हैं, जो रोज़ेदार हैं, वो Gandhi Maidan में आएंगे और Eid का नमाज पढ़ेंगे। हर खबर, हर अपडेट, हर तस्वीर हम आपको दिखलाएंगे। पिछली बार भी Eid पर हमारी कवरेज आपने देखी होगी और एक बार फिर Eid से जुड़ी हर तस्वीर पटना में हर मस्जिद से, हर जगह से जहां भी नमाज पढ़े जाएंगे वो तस्वीर हम आप तक पहुंचाएंगे। आप live cities के साथ बने रहे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।